हाई प्रेंट्स अश्लाम अलेकूम वेलकम टू मा चानल अकिलास किचिन कैसे आप लोग अलम्दलिल्ला आप लोग ठीक होंगे अकिलास किचिन में आज हम लोग एकदम स्पेशल डिश और बहुती टेस्टी और याम्मी डिश बनाएंगे डिश है चिकन खपसा राइस यह हम हमारे बापे कुरेशी होटेल है भापर मिलती है बहुती टेस्ट वह सेम इसी तरीके से सफ की जाती है देखें पहले हम को अच्छी तरीके से मेरिनेट करते है उसके बाद ही हम आपको सारी चीज़े आपको समंझ में आए गयो बहुती टेस्टी और यम्मी बनता है यह और अद्रग का पेस्ट और इसे जादा करके आप हाथ से ही लगाना तो अच्छे से मारिनेशन होता है और फ्रेश लाइम आदा लिम्बू हम इसमें दाल देंगे और हल्दी पॉड़र दालें आदा चमच और हाथों से इसे अच्छी तरीके से मालिश करना हर साइट से इवन पहले आप भीगाने के लिए रख सकते हो एक बड़ा चमच तेल आड करेंगे और इसमें देशी घी डालेंगे और देश पत्ता दालचीनी बड़ी लाइची दो दालेंगे हरी लाइची चार से पाच बादियाना एक दालेंगे फिरंज बड़ा इसमें काली मीर्दी दाले यह जाय पत्री दालेंगे और शाही जीरा निग जालेंगे मेरें पाणग quarters और यह घ्रम जीश जेरा शाती है जो निदिधारंक फ्लेवर के टूर इनकं लोगता जायग तरी जाम लोगत जो साफज करने जालना तो थे कद्साद दालें ड़ान आप डिकल कहते सिंद द्रम कि पेस्ट और अच्छी तरीके से पकाने के बाद हम उसमें चिकन फ्राइ करेंगे देखिए दस से पंदरा में टाप इस तरीके सा चिकन को फ्राइ करें तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आ फ्लेवर आता है और जो हमारे बर्तन में लगा था उसका थोड़ा साम पानी दालेंगे देखिए फिर इसके साइट चेंज करेंगे इस तरीके साब चिकन ट्राइ करना आपको बहुत ही अच्छी लगेगी यह अपसार आइस बहुत ही टेस्ट यम्मी वनी थी घर पे भी सबको अच्छी लगी थी आप जरू ट्राइ करना देखिए चिकन ने उसका पानी भी जाता है उनका जाधा स्पाइसी वो लोग नहीं खाते है पर इसको थोड़ा इंडियन तड़का देना ही था इसलिए मुझा हम इसे थोड़ा स्पाइसी नॉर्मल ज्यादा भी नहीं और इसमें टामाटों प्यूरी दालेंगे आप प्यूरी होंगी आपके जो मार्केट मे कुणर या यह चैनल प्यूरी गतुरियो लूब आप से हमुए से हमारे через 1-5 kg जितने राईस के तो उसे हम इसमें 4 2 तो आप एसे दाल कर देखना बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनता है और फिर हम एक बड़ा चम्मज घी दालेंगे और इसमें ड्राइफूट दालेंगे काजू बदाम और मनुके देखिए काजू को हमें पहले फ्राइ करके निकालना है और हम बदाम दाल देंगे शाही अफ फूल घाए को हम 2 तरीका छोट मतबू देखिया टेखिए और मनुके अची तरीके से हो चुके है तो आप थोड़ा नमक भी इसमें आड़ कर सकते हो फ्रेंड्स देखिए और इसे हम पकने के लिए साइड में रख देंगे और इसके उपर से हम इसका जाइफल पॉडर आता है हम वह दालेंगे देखिए उसे टेस्ट आ फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है से ड़क के पकने पीछे के साइड पे भी इस अच्छी तरीके से लगाना ऐसा भी चिकन यह इतना टेस्टी लग रहा तो इतना सौफ लग रहा ता अंदर से आप जरूर इस ऐसे तरीके से ट्राइक करना बनाने के लिए इंशाला आपको यह खपसाराइस बहुत ही अच्छे लगेगे फ्रे आप जरूर से ट्राइक करना जो बचावा जाफरान का पानी तब हमने डाल दिया राइस में और एक बार राइस को भी ऊपर नीचे हमें करना है दूसरे साइड हमने ले लिया था ग्रिल पैन उसमें जो हमने यह यह राइप्रूट्स प्राइक हमने घी दाला था और थोड एक एक पीसिस को हम लगते जाएगे और इसे हलक हलकी हाथों से ही आप प्रेस करना जादा इसे जोर से नहीं करना है देखे इस तरीके से माशाला कितनी तरीके से नीचे से लाइन भी आ चुकी है देखिए अलट पलट करते वे आपको इसे सेखना है जो दूसरा खपसा राइस था हमने वो भी चेक करेंगे देखिए माशला हमारे चावल भी कितने खुले-खुले बने राइस और इसके उपर से और फ्लेवर आने के लिए देखिए चावल भी पक चुक है और इसमें हम दालेंगे देशी घी और जो हमें चिकन फ्राइ करके रखे थे वो इसके उपर से दालेंगे देखिए हमारे खपसा राइस रेडी है इसे और भी गानिशिंग मतब यह पर कुरेशी ओटल में कैसे देते ना फ्रेंड्स पूरे ड्राइ फ्रूट और अंडा ब पूचे थे और इसमें ममी का तड़का है एक्चुली देखिए लास में फिर ममी ने बोले हम भी अंडे बॉल करकर रखते तो इस तरीके से मुमी ने भी अंडे बॉल करके रख देते उपर से बहुत ही टेस्टी और यमी चिकन भी इतनी अची तरीके से बॉल हुआ था आप ज़र इस तरीके से ठ्राइ करना आपको इंशाला ये विडिया ने भी अच्छी लगेगी और आप कमेंट करके बताना फ्रेंड्स आपको अफगाने डिशिज और कौनसी देखनी ममी क्यात की मैं इंशाला आपके साथ में वो रेसिपी भी शेयर करूंगी थैंक्यू वाचिंग वीडियो फ्रेंड दो लाइक शेयर और सब्सक्राइब बाई अला फिस में तेख नेक्स एपी के साथ बाई बाई